आप देख रहे हैं the Indian informative studio. आज हम बात कर रहे हैं सऊदी अरब की। सऊदी अरब की हम बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि सऊदी अरब के पास है तेल का भंडार और सऊदी अरब जो है वो तेल को इंपोर्ट भी करता है और एक्सपोर्ट भी करता है। लेकिन सऊदी अरब के तेल से हमें क्या फ़र्क पड़ता है या सऊदी अरब कितना इंपोर्ट करता है या कितना एक्सपोर्ट करता है, शायद हम हिंदुस्तानियों को इससे जो है कोई फ़र्क नहीं पड़ता था, लेकिन अब पड़ेगा। अब इसलिए पड़ेगा क्योंकि सऊदी अरब की सबसे बड़ी तेल कंपनी जो वहाँ की नेशनल ऑयल कंपनी है Aramco, उसने टाई अप कर लिया है भारत के रिलायंस के साथ। जी हाँ, R I L, R I L के साथ जो है वो करार करा है। किंग सलमान जो है वो हिंदुस्तान आए थे। हिंदुस्तान आने के बाद जो है नरेंद्र मोदी ने जो है एयरपोर्ट पे उनका बहुत बहुत स्वागत किया। उसके बाद जो है वो मुकेश अंबानी से ही मिले। एशिया के सबसे अमीर आदमी मुकेश अंबानी से मिलने के लिए किंग सलमान ने मुंबई एयरपोर्ट पे वेट भी करा, क्योंकि मुकेश अंबानी की जो फ्लाइट थी वो लेट थी। करार ये पाया गया कि Aramco जो है 20%, जी हाँ 20% शेयर जो है वो Ril Oil के खरीदेगी। इससे जो है भारत की जो जीडीपी है उस पर फर्क पड़ेगा, क्योंकि ऐसा ये ज़िंदगी में पहली बार हुआ है कि सऊदी अरब की कंपनी जो है वो इतना बड़ा करार किया हो। इतना बड़ा करार जो है कभी भी सऊदी अरब ने भारत के साथ नहीं किया था। नरेंद्र मोदी ने इससे पहले विजिट भी की थी, ये भी माना जा रहा है कि उनकी विजिट का भी इस चीज़ पे असर है। लेकिन जानकार ये चाहते हैं कि आज के ये जो दौर है ये एक दौर इंटरनेशनल दौर है, यहाँ पर जो है लेन देन का दौर है, किसी भी फ़ायदे या नुकसान का दौर है, तो कोई भी शख्स जो है वो, कोई भी देश जो है वो बिना किसी मतलब के किसी से इतना बड़ा करार नहीं कर सकता है। भारत के साथ सऊदी अरब ने इससे पहले कभी भी जो है वो इतना बड़ा निवेश नहीं किया था, पर अब ऐसा क्या हो गया कि उन्होंने इतना बड़ा निवेश किया है। तो इसकी साफ वजह जानकार ये बता रहे हैं कि अमेरिका में जो है सबसे ज़्यादा जो तेल जो था सऊदी अरब जो था वो एक्सपोर्ट करता था, लेकिन अब जो है अमेरिका जो है वो सेल्फ रिलायंस बन गया है। अमेरिका जो था पिछले साल जो है नंबर वन पे आ गया था, जिसके पास तेल का भंडार बहुत है और अगर उसको कमी पड़ती भी है तो वो कनाडा से जो है उसको इंपोर्ट कर लेता है। तो अब सऊदी अरब से जो है ये जो अमेरिका है वो तेल नहीं लेता है, तो सऊदी अरब को कहीं ना कहीं इन्वेस्ट करना होगा। और एशिया जो है वो बड़ा बाजार है, और एशिया में हम बात करें हिंदुस्तान की, तो हिंदुस्तान में जो है वो बहुत बड़ा जो बाजार है जिसमें इन्वेस्ट किया जाता है। इससे पहले जूनागढ़ में जो मुकेश अंबानी की ये ऑयल थी कंपनी, ये जो थी 80% जो था वो इम्पोर्ट करती थी और 20% जो थी वो एक्सपोर्ट करती थी। लेकिन अब ये जो करार हुआ है, इस करार से हमें ऐसी उम्मीद है कि भारत की जीडीपी भी बढ़ेगी और तेल की कीमतें भी जो है वो कम शायद हो सकती हैं। वैसे कितनी बार भी इंटरनेशनली क्रूड ऑयल कम हुआ, लेकिन भारत में तेल की जो कंपनी है उसमें इतनी ज़्यादा जो है कटौती नहीं आई।
दूसरी बात इसमें यह भी है कि ये एक चांटा जो है वो इमरान खान के मुंह पे भी है, एक तमाचा Pakistan के प्रधानमंत्री इमरान खान के मुंह पे भी जो है, क्योंकि वो Muslim World की बात करते रहते थे, Muslim World की बात करते हैं। हालांकि जानकारों ने ये बताया, जो इंडियन एम्बेसडर थे सऊदी अरब में, कि Muslim World जैसा नाम कभी है ही नहीं, Muslim World जो नाम है वो एग्जिस्ट करता ही नहीं है। ये जितने भी देश हैं ये सब जो हैं अपने फ़ायदा या नुकसान देखते हैं, रिलीजियस की बेस पे इकोनॉमी नहीं चलती है, रिलीजियस की बेस पे इकोनॉमी नहीं चलती है, ये जो है वो बिजनेस के बेस पे चलती है। तो इमरान खान जो Muslim World और सऊदी अरब को बहुत बड़ा सहारा मानते थे, तो सऊदी अरब से काफ़ी उम्मीदें भी लगा रहे थे, कश्मीर मसले में भी उन्होंने काफ़ी उम्मीदें लगाई थी, लेकिन कश्मीर में आर्टिकल 370 हटने के कुछ ही दिनों बाद सऊदी अरब का जो इतना बड़ा जो इन्वेस्टर वो हिंदुस्तान में है, वो यकीनन Pakistan को कहीं ना कहीं जोर का झटका धीरे से देता है। फिर किसी और इंफॉर्मेटिव न्यूज़ के साथ आपके साथ होगी मुलाकात। आप बने रहिए the Indian informative news के साथ। जय हिंद।